Thestudent time. Welcome back.
Hello friends, welcome to my channel thestudentime. So friends, आज हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे CBSE का new exam pattern for class 10th। Class 10th का CBSE ने exampattern चेंज कर दिया है। सो हम देखेंगे क्या-क्या चेंज किया है। सो फ्रेंड्स, इस बार class 10th के एग्ज़ाम के पेपर के अंदर आपके पास 3 सेक्शंस होंगे। सबसे पहले होगा आपका रीडिंग, जो सेक्शन ए के अंदर होगा। सेक्शन बी के अंदर राइटिंग स्किल्स विद ग्रामर, और सेक्शन सी के अंदर आपके लिटरेचर टेक्स्ट बुक होंगी। सो इसको लाइन वाइज देखेंगे अब हम, okay, deeply. So friends, first है हमारा रीडिंग, जो कि सेक्शन ए के अंदर है। इसके अंदर आपको दो अनसीन पैसेज मिलेंगे और वो अनसीन पैसेज होंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर। Okay, so multiple choice question based on discursive passage. जो आपके एमसीक्यू होंगे वो डिस्कर्सिव पैसेज पर बेस्ड होंगे और उसकी वर्ड लिमिट होगी 400 वर्ड्स टू 450 वर्ड्स। ओके, इसमें क्या होगा, आपको 12 क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम्स के अंदर, जिसमें से आपने कोई भी 10 करने हैं और हर एक क्वेश्चन का मार्क्स की वेटेज होगी 1 मार्क्स। एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। इसके बाद एक और आपको ऐसे ही अनसीन पैसेज आएगा, वो भी एमसीक्यू पर बेस्ड होगा और वो आपका पैसेज रहेगा केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज पर। ओके, और इसके जो वर्ड लिमिट होगी वो होगी 300 वर्ड्स से 350 वर्ड्स तक। ओके, और इसके अंदर भी आपको 12 क्वेश्चन आएंगे एग्जाम्स के अंदर और आपने कोई भी 10 क्वेश्चंस करने हैं, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। सो, इसके बाद आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जो आपके किस पर बेस्ड होंगे, बेस्ड ऑन एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट पर बेस्ड होंगे और वो एक्सट्रैक्ट हो सकता है या तो ड्रामा से या फिर कोई प्रोज से। दो एक्सट्रैक्ट आपके एग्जाम्स के अंदर आएंगे, उसमें से आपने कोई भी एक एक्सट्रैक्ट करना है और उसके जो मार्क्स की वेटेज होगी वो होगी 5 मार्क्स। ऐसे ही आपको एक और एक्सट्रैक्ट आएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पर और वो एक्सट्रैक्ट बेस्ड होगा आपकी पोइट्री पर, वो आपको कोई भी पोइट्री से आ सकता है। और ऐसे ही आपको दो एक्सट्रैक्ट आएंगे जिसमें से आपने कोई एक एक्सट्रैक्ट एग्जाम्स के अंदर करना है और इसकी भी मार्क्स वेटेज होगी वो 5 मार्क्स होगी। इसके बाद आपको 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे, 12 में से 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपने करने हैं और एक किस पर बेस्ड होंगे, ये बेस्ड होंगे आपके ग्रामर में और इसकी मार्क्स वेटेज होगी 10 मार्क्स। ओके, सो देख लेते हैं क्वेश्चंस कौन से कौन से टॉपिक्स पर बेस्ड होंगे। ओके, सो जो क्वेश्चंस हैं वो कौन से कौन से टॉपिक्स पर बेस्ड होंगे। फर्स्ट है हमारे टेंसेस। टेंसेस आपको एमसीक्यू में इस बार आएंगे और मॉडल्स Verb very con verb concord, reported speech के अंदर command and request, statements, questions, इनका बेस्ड, इनके बेस्ड पर आपको एमसीक्यू आएंगे और डिटर्मिनर्स। सो आप इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम चलते हैं राइटिंग पार्ट पर। सो राइटिंग पार्ट में क्या होगा, सबसे पहले एक आपको लेटर आएगा जिसकी आपने वर्ड लिमिट कितनी करनी है, 100 टू 120 वर्ड्स की आपने वर्ड लिमिट इसकी करनी है, क्रॉस नहीं करनी आपने, ध्यान रखना। और ये किस पर बेस्ड होगा, ये बेस्ड होगा आपकी सिचुएशन पर जो आपको CBSE वाले देंगे। ऐसे आपको दो क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपने कोई एक क्वेश्चन करना है और इसकी मार्क्स की वेटेज होगी 5 मार्क्स। Is that clear? अब नेक्स्ट देखते हैं, ऐसे ही आपको एक पैराग्राफ आएगा। ओके, इस पैराग्राफ का नाम है एनालिस्टिक पैराग्राफ, जिसकी वर्ड लिमिट होगी, आपने कितनी वर्ड लिमिट करनी है, 100 टू 120 वर्ड्स। ओके, क्रॉस नहीं करने से ज़्यादा आपने। ये किस पर बेस्ड होगा, ये आपको आउटलाइन या फिर डेटा हम कह सकते हैं चार्ट दिए दिया जाएगा आपको। Is that clear? और क्या होगा, दो क्वेश्चंस आपको एग्जाम्स के अंदर आएंगे जिसमें से आपने कोई एक करना है और ये भी 5 मार्क्स का होगा। हम इस पर अपनी वीडियो अपलोड कर देंगे, अगर आप देखना चाहते हो तो आप देख लेना। अब चलते हैं हम अपनी लिटरेचर बुक की तरफ। सो लिटरेचर बुक आएगी आपकी 30 मार्क्स की। सो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको 6 क्वेश्चन आएंगे एग्जाम्स के अंदर जिसमें से आपने कोई भी 4 क्वेश्चंस करने हैं और वो 6 क्वेश्चन होंगे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आपके, जिसकी वर्ड लिमिट होगी 20 टू 30 वर्ड्स। आपने बस इतने में ही आंसर देना है, 20 टू 30 वर्ड्स में। समझ आ गया? और क्या करना है आपने इसके बाद, ये आपके जो क्वेश्चंस आएंगे ये आपकी या तो फर्स्ट फ्लाइट बुक में से आ सकते हैं या फिर फुटप्रिंट विदाउट फीट के बुक में से आ सकते हैं। हर क्वेश्चन होगा आपका 2 मार्क्स का। सो आपने 4 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। इसके बाद ऐसे ही आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन फिर आएंगे, 6 क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपने 4 करने हैं और इसकी वर्ड लिमिट होनी चाहिए आपकी 40 टू 50 वर्ड्स। और ये भी आपकी दोनों बुक्स के अंदर से आएंगे, फर्स्ट फ्लाइट और फुटप्रिंट विदाउट फीट की बुक में से। ओके, फिर आपको लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे, 2 लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपने कोई एक करना है। समझ आ गया? 2 लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपने कोई एक करना है और ये क्वेश्चन आएगा आपको फर्स्ट फ्लाइट की बुक में से और इसकी वर्ड लिमिट आपने कितनी लिखनी है, 100 टू 120 वर्ड्स की आपने इसमें वर्ड लिमिट जो है वो लिखनी है। ठीक है, ऐसे ही आपको एक और लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, ठीक है, दो लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे दोबारा फिर से, जिसमें से आपने कोई एक को एक करना है और ये आएगा आपकी फुटप्रिंट विदाउट फिट की बुक में से। समझ आ गया आपको? और इसकी भी वर्ड लिमिट उतनी ही है जितने पिछले वाले लॉन्ग क्वेश्चन की सी, 100 वर्ड से 120 वर्ड्स, और इसकी जो मार्क्स वेटेज होगी वो होगी 5 मार्क्स। समझ आ गया आपको? सो, ये था पेपर पैटर्न जो हमने देखा। अगर आप हमारी वीडियोस को ऐसे ही देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो। सो, इस वीडियो को जल्दी से आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर न्यू आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching this video.